हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे channel beauty care and course में। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ विटामिन c serum ke benefits और हमें इसे कैसे यूज करना है, हमारे फेस पर इसके क्या benifits हैं। आज मैं आप लोगों के साथ ये सारी चीजें शेयर करने वाली हूँ। गाइस, ये सीरम बहुत ही बेनिफिशियल होते हैं हमारे फेस के लिए। मैं काफ़ी टाइम से सोच रही थी कि मैं आप लोगों के साथ ये वाला सीरम शेयर करूं, तो आज मैं उसी पे वीडियो लेके आई हूं। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं। गाइस, आज मैं आप लोगों के साथ इसके तीन benifits शेयर करने वाली हूँ। First benifits, vitamin C serum में एंटीऑक्सीडेंट की प्रॉपर्टीज होती है और जो हमारे स्किन को फ्री रेडिकल्स से बचाता है। जैसे आप बाहर जाते हैं तो हमारे स्किन पर जैसे पॉल्यूशन है, डस्ट है, ये सारी चीजें आती हैं और हमारे स्किन खराब होने लग जाती है। तो अगर आपने विटामिन c सीरम लगा रखा है तो ये इससे हमारे स्किन को बचाता है। सेकेंड benifits, आपकी स्किन में जैसे pigmentation है, डार्क सर्कल्स हैं एंड झाइयाँ हैं, तो ये इनको कम करता है। जैसे आपके स्किन पर pigmentation हो रही है, अगर बहुत ज़्यादा pigmentation है तो आप इसे दिन में तीन बार आप अपने फेस पर इसे अप्लाई कर सकते हैं। झाइयाँ, डार्क सर्कल ऐसी एरिया पे आप इसे यूज करेंगे तो धीरे धीरे करके आपकी pigmentation, jhaiyan, डार्क सर्कल्स कम होनी स्टार्ट हो जाएगी। थर्ड benifits मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि ये हमारे जो स्किन में कोलेजन की मात्रा है, हमारे स्किन में आप जानते हैं धीरे धीरे उम्र के साथ साथ कोलेजन की मात्रा घटने लग जाती है। कोलेजन एक प्रोटीन है जो हम उम्र के साथ साथ हमारे शरीर से धीरे धीरे करके कम होने लग जाता है और हमारे स्किन पर रिंकल्स, फाइन लाइंस, ये सारी प्रॉब्लम आनी स्टार्ट हो जाती है। तो विटामिन c सीरम हमारे स्किन की third layer में जाके काम करता है और हमारे स्किन को धीरे धीरे रिंकल्स की प्रॉब्लम आ रही है उसको कम करता है। तो इसे हमें दिन में दो बार आप इसे लगा सकते हैं। गाइस, तीन benifits तो मैं आप लोगों के साथ मैंने शेयर किए, लेकिन इसके साथ साथ इसके बहुत सारे benifits हैं। जैसे आप अपने स्किन, जैसे आप मेकअप से पहले भी इसे यूज कर सकते हैं अपने स्किन को हाइड्रेट रखने के लिए। ये आपके स्किन को हाइड्रेट करेगा और साथ ही साथ विंटर में अगर आपकी स्किन ड्राई हो रही है तो आपकी ड्राइनेस को भी कम करेगा। तो ये बहुत सारे benifits हैं इसे, और इसे कैसे यूज करते हैं अब मैं वो आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। गाइस, विटामिन c सीरम लगाने से पहले आपको अपने फेस को क्लीन करना है और उसके बाद अपने फेस पर सीरम लगाना है। और सीरम आपको कब लगाना है, जैसे आप सबसे पहले अपना फेस क्लीन करेंगे और उसके बाद सीरम लगाएंगे, फिर उसके बाद अपने फेस पर मॉइस्चराइजर लगाएंगे। ठीक है, विटामिन c सीरम बहुत हल्के होते हैं, लाइट होते हैं, तो जैसे ही हम इसे अपने फेस पर लगाते हैं, अगर आप ऐसे ही छोड़ दोगे तो ये क्या होता है, बहुत हल्के होते हैं तो आपकी स्किन से धीरे धीरे करके ये हट जाता है। तो आपको एक मॉइस्चराइजर की एक लेयर अपने फेस पर बनानी है, वो इसे एक प्रोटेक्शन देगा और आपकी स्किन पे ये काम करना स्टार्ट करेगा। फ्रेंड्स, आप इसे ग्लोइंग के लिए भी अपने फेस पर लगा सकते हैं और अगर आपके फेस पर झाइयाँ, pigmentation, डार्क सर्कल हो रही हैं तो इस एरिया पर भी आप इसे कवर कर सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा इसे लगाने की जरूरत नहीं है, बस दो से तीन ड्रॉप आपके लिए काफ़ी है, क्योंकि ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग सीरम है, ये बहुत जल्दी हमारे स्किन पर काम करते हैं। आपकी अगर फाइन लाइंस की प्रॉब्लम है तो आप इसे ऐसे लगा सकते हैं। और आपको इसे, इस चीज़ का ध्यान रखना, आपको इसे मसाज नहीं करनी है। आप इसे धीरे धीरे डैप डैप करके अपने स्किन पर इसे ऑब्जर्व करेंगे। गाइस, ऐसे इसे आपको लगाना है। ये चिपचिपे नहीं होते, आपको पता भी नहीं पड़ेगा कि आपने सीरम लगा रखा है। एकदम से आपकी pigmentation jhaiyan खत्म नहीं होंगी, लेकिन इसे आपको कंटिन्यू अपने डेली मेकअप में या आप जैसे मॉइस्चराइजर लगाते हैं अपने फेस पर तो उसके अप्लाई जरूर करना है। और उसके बाद मैं यूज करूंगी मॉइस्चराइजर। इस तरह से आप अपने फेस पर सीरम अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको एजिंग की प्रॉब्लम है, pigmentation है, डार्क सर्कल है, कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो आप विटामिन c serum use कर सकते हैं। जरूरी नहीं आप गार्नियर का विटामिन c सीरम ही यूज करें, कोई भी विटामिन c सीरम आप ले सकते हैं और उसे अपने फेस पर अप्लाई जरूर करें। तो गाइज, आज की वीडियो अगर आप लोगों के लिए कुछ बेनिफिशियल रही हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना और शेयर करना। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करना, ताकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही खूब सारी वीडियोस लेके आऊं। मिलती हूँ आपसे अपनी एक और वीडियो के साथ। Till then take care, bye bye.